अस्सलाम वालेकुम क्लास थ्री हमारा चैप्टर है Itefaq Mai Barkat, सबक नंबर है तेरह। टाइटल पेज बनाएंगे जिस तरह से बनाते हुए आ रहे हैं, अच्छा सा टाइटल पेज बनाएंगे। चैप्टर आप लोग को याद होगा, हमने पढ़ा हुआ है Itefaq Mai Barkat। Chapter की कहानी थी कि एक कबूतर था, बहुत सारे कबूतर थे जो कि शिकार के लिए निकले थे। उनमें एक दाना मतलब बहुत अक्लमंद कबूतर था। उस अक्लमंद कबूतर ने जो है उन सब कबूतरों को मना किया था कि नीचे ना उतरो वरना तुम लोग फंस जाओगे वो सब। और वो जब जंगल में खाना ढूंढने की तलाश में निकले, उन सबको बहुत भूख लग रही थी, तो क्या हुआ, उनको जो है शिकारी ने कैद करने के लिए जाल बिछा रखा था। कुछ इसी तरह की कहानी थी। एक दफ़ा और सुन लीजिए। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि बहुत से कबूतर उड़े जा रहे थे। इनमें हर रंग और हर उम्र के कबूतर मौजूद थे। एक दफ़ा का ज़िक्र बता रहे हैं कि बहुत सारे कबूतर थे जो कि हर रंग के उसमें कबूतर मौजूद थे और हर उम्र के कबूतर भी थे, मतलब बूढ़े भी कबूतर थे, बहुत बूढ़े भी थे, हर तरह के कबूतर, हर उम्र के कबूतर थे। ये कबूतर खुराक की खुराक की तलाश में निकले थे, मतलब ये कबूतर जो है वो खाने की तलाश में निकले थे। सबकी नज़रें ज़मीन पर थीं ताकि कहीं दाना नज़र आए तो ज़मीन पर उतर पड़ें और उसे चुग लें। सबकी ज़म सबकी नज़रें ज़मीन पर थीं कि जहाँ पे भी हमें दाना नज़र आएगा हम नीचे आएँ और दाना चुग लें। चुगने का मतलब है, चुगने का मतलब होता है कि वो जो कबूतर चुगते हैं ना, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कबूतर चुग चुग के खाते हैं, उसी तरह बताया हुआ है कि अपना दाना वो लोग चुग लें। उड़ते उड़ते वो एक खेत से वो एक खेत पर गुज़रे, वो एक खेत से गुज़रे। खेत में दाने बिखरे पड़े थे। कब कुछ कबूतरों की नज़रों नज़र उन दानों पर पड़ी। उन्होंने अपने साथियों से कहा, बस यहीं रुक जाओ, वो देखो नीचे खेत में दाने पड़े हैं, आओ नीचे उतरें और दाने चुग लें। वो सारे कबूतर भूखे थे, जब एक साथ निकले खेत की तरफ पहुँचे तो उनको क्या हुआ, दाने नज़र आए। जब उनको दाने नज़र आए तो उन्होंने सारे कबूतरों से कहा कि बस यहीं रुक जाओ और यहीं उतर जाओ और ताकि हम दाने चुग लें। उनमें एक बूढ़ा कबूतर अक्लमंद था। उनमें एक बूढ़ा कबूतर था जो कि बहुत अक्लमंद था। उसने सबको उसने गौर से देखा, वो जान गया कि ये दाने शिकारी ने बिखेरे हैं। इसने सोचा कि शिकारी ने जाल भी बिछा रखा होगा। वो अपने साथियों से कहने लगा, साथियों यहाँ ना उतरो, ये दाने शिकारी ने बिखेरे हैं, मुझे डर है कहीं हम किसी मुसीबत में फंस ना जाएं। वो बहुत अकल था अक्लमंद था, उसे समझ में आ गई थी कि ये दाने जो हैं वो किसी शिकारी ने बिखेरे हैं, यहाँ पे नहीं उतरना। उसने अपने तमाम साथियों को मना किया मगर किसी ने भी उसकी बात नहीं सुनी। और आखिर में नतीजा क्या हुआ, जब उसकी बात किसी ने भी नहीं सुनी तो क्या हुआ, कबूतरों को बहुत भूख लग रही थी, दाना देखकर वो सब्र ना कर सके। इन्हें बूढ़े दाना की उन्हें बूढ़े दाना कबूतर की नसीहत समझ में न आई। किसी ने उसकी बात ना मानी क्योंकि उनको इतनी भूख लग रही थी। सब समझे कि भाई वो ऐसे ही कह रहा होगा और कोई जाल वाल नहीं है। वो नीचे उतरे, बूढ़ा कबूतर भी उस उनके पीछे उतर गया। वो सब भूखे तो थे ही, आते ही दाने पर टूट पड़े। उन्हें पता भी ना चला कि वो सब जाल में कैसे फंस गए। ये दाने शिकारी ने ही बिखेरे थे और उन पर उसने जाल बिछा रखा था। बूढ़े कबूतर वो बहुत अक्लमंद था, वो पहले ही समझ गया था।
कि ये दाना जो है, ये हमें शिकारी ने फंसाने, जाल में फंसाने के लिए रखा है ताकि हम सब जाल में फंस जाएँ और वो हमें कैद कर ले। दाना दाना खाकर कबूतरों ने उड़ना चाहा तो उन्हें पता चला कि वो सब जाल जाल में फंस चुके हैं। जब दाना खा के कबूतर ने उड़ना चाहा तो उनको क्या पता चला कि वो सब जो है वो जाल में फंस चुके हैं, वो बहुत घबराए। अब उन्हें बूढ़े कबूतर की नसीहत याद आई, लेकिन क्या हो सकता था? लगे ज़ोर ज़ोर से हाथ मारने। जाल की रस्सियाँ मज़बूत थीं, बच निकलने बच निकलने का कोई रास्ता नहीं था। जब उनको पता चला कि बूढ़ा कबूतर सही कह रहा था और अब हम यहाँ से नहीं निकल सकते, उन्होंने बूढ़े कबूतर से कहा कि तुम कोई ऐसी तरकीब सोचो जिससे हम जो हैं वो यहाँ से निकल सकें, वरना हम तो यहीं कैद रह जाएँगे। तो उस बूढ़े कबूतर ने सबको कहा कि अब एक ही काम हो सकता है कि हम सब ज़ोर लगाएँ और इस जाल को ले उड़ें। इतने में ही दूर से शिकारी आता हुआ दिखाई दिया। बूढ़े कबूतर ने कहा, साथियों, तैयार हो जाओ, सब मिलके ज़ोर लगाना ताकि हम जाल लेकर उड़ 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 जाएँ। उन्होंने ऐसा ही किया जो हम सब उन्होंने ऐसा ही किया और क्या हुआ, जाल लेकर उड़े। ये सुन ये सुनना था कि जब सब कबूतर एक ही बार ज़ोर लगाकर ऊपर जाल को ले उड़े। शिकारी ये देखकर बहुत हैरान हुआ। उसे क्या खबर थी कि छोटे छोटे परिंदे भी अगर इत्तेफाक कर लें तो बड़े से बड़ा काम कर सकते हैं। चैप्टर का मोरल ये है कि कोई भी काम मुश्किल नहीं होता। अगर कोई भी चीज़ के लिए मना किया जा रहा है कि वहाँ नहीं जाना या ये काम नहीं करना या उस काम में कुछ नज़र आ रहा है, किसी को भी नहीं आ रहा मगर एक बंदे को आ रहा है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो एक बंदा जो है वो गलत ही कह रहा हो, वो सही भी हो सकता है। जैसे कि इस इस कबूतर की मिसाल ले लें, वो इंसान तो नहीं है, वो जानवर है, लेकिन उसने अपने साथियों को मना किया, लेकिन साथी उसके साथी सारे भूखे इतने थे कि किसी ने भी उसकी बात नहीं सुनी और दाना खाने के दाना खाने के चक्कर में उस जाल में फंस गए। तो इससे क्या साबित हुआ कि Itefaq Mai Barkat है। इत्तेफाक करना अगर सब मिल के करें, सब मिल के एक दूसरे का साथ दें और एक दूसरे का साथ ना छोड़ें तो बड़ा से बड़ा काम भी अच्छे से अंजाम दिया जा सकता है। ये चैप्टर मैंने पहले भी बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया था, अभी भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। कोई बात पूछनी हो, कुछ क्वेश्चन करना हो, ज़रूर कर सकते हैं। वर्क जो है वो पिक्चर्स के आप लोग को थ्रू मिल जाएगा। वीडियोज़ जो आप लोग को यहाँ से भेजी जा रही हैं वो वो वीडियोज़ हैं जिनमें चैप्टर एक्सप्लेन हुआ हुआ है, उसमें काम नहीं है। और जो पिक्चर्स, जो इमेजेस आप लोग को भेजी जा रही हैं वो वो हैं जिसमें चैप्टर का काम है। तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो को खोलकर आप लोग को वीडियो को सिर्फ ध्यान से सुनना है, उसमें चैप्टर एक्सप्लेन किया गया है और जो काम करना है वो पिक्चर्स को देखते हुए करना है जो आप लोग को पीडीएफ के थ्रू भेजी जा रही है। और अगर आप लोग के पास पीडीएफ की ऐप डाउनलोड नहीं है तो वो ऐप डाउनलोड करना इतना मुश्किल नहीं है, आप लोग वो ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है क्लास थ्री, thank you.